देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
rajasthanpolice dist Jhalawar police थाना कामखेड़ा जिला झालावाड़ राज दिनांक the seventeenth of March 2023। थाना Kamkheda police टीम की बड़ी कार्यवाही ग्रेटर दैन एक अवैध टोपीदार एक नाली बंदूक बरामद व एक अभियुक्त गिरफ्तार। अपद जिला पुलिस अधीक्षक महोदया ऋचा तोमर ने बताया कि पिछले कुछ समय से आग्नेयास्त्रों के प्रयोग से घटित अपराध की घटनाओं में काफी वृद्धि हुई है। अपराध की घटनाओं पर प्रभावी रोक लगाने के लिए आग्नेयास्त्रों की धरपकड़ हेतु विशेष अभियान चलाया जाकर समस्त थानाधिकारियों को कार्यवाही करने बाबत निर्देशित किया है, जिसके तहत थाना कामखेड़ा द्वारा दिनांक 16 मार्च 2023 एक मुलजिम को गिरफ्तार कर कब्जे से अवैध आग्नेयास्त्र एक बंदूक टोपीदार एक नाली जब्त करने में बड़ी सफलता हासिल की है। घटना का विवरण पुलिस अधीक्षक महोदय ने बताया कि दिनांक 16 मार्च 2023 को अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक श्री चिरजीलाल मीना के निर्देशन में व वृत्ताधिकारी वृत्त मनोहर थाना श्री जैनेल सिंह के सुपरविजन में थानाधिकारी थाना कामखा के नेतृत्व में टीम का गठन किया जाकर इलाका थाना में निरंतर गश्त व चौकिंग की जा रही थी। इसी दौरान थाना कामखेड़ा को इलाका क्षेत्र में हथियार ले जाने के इनपुट प्राप्त हुए। इस पर थानाधिकारी थाना कामखेड़ा मय जाप्ता मोजा कुंजरी के खाल के पास पहुंचा तो खाल की किनार पर एक व्यक्ति के हाथ में टोपीदार एक नाली बंदूक लिए बैठा नजर के आया। उक्त व्यक्ति को घेराबंदी कर डिटेन किया व तलाशी ली तो एक बंदूक टोपीदार एक नाली जब्त करने में सफलता अर्जित की। मुलजिम के विरुद्ध थाना कामखेड़ा पर आर्म्स एक्ट में मुकदमा दर्ज कर अनुसंधान जारी है। गिरफ्तार अभियुक्त वन तल्लू खां पुत्र अब्बास खां जाति मेवाती उम्र 35 साल निवासी कुंजरी पुलिस थाना कामखेड़ा जिला झालावाड़ राज टू। विशेष भूमिका श्री अरविंद कानी एक सौ पचानवे आसूचना अधिकारी थाना कामखेड़ा। बरामद माल एक अवैध टोपीदार एक नाली बंदूक। तीन थाना कामखेड़ा श्री धनराज गोचर पुलिस उप निरीक्षक थानाधिकारी कामखेड़ा शून्य एक। श्री घोलाराम कानी पंद्रह सौ सत्तानवे शून्य दो श्री जितेंद्र कानी एक हजार अस्सी।